Hello guys, welcome to history of future education YouTube channel. आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं हिमाचल प्रदेश में निकली नई वैकेंसीज़ के बारे में। इनकी पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो में अंत तक बने रहिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें हिमाचल की सभी अपडेट्स आगे भी पाने के लिए। बात करें इन वैकेंसीज़ की, ये वैकेंसीज़ जो हैं ये निकली हैं असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए। तो असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की ये हैं छिहत्तर वैकेंसीज़, जिसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म भरना जो है शुरू होंगे यहाँ पे 16 मार्च 2022, यानी कि आज से एप्लीकेशन फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं और लास्ट डेट रहेगी 12 अप्रैल 2022 की। और इसके लिए हैं टोटल छिहत्तर वैकेंसीज। एडवर्टीजमेंट नंबर है दो स्लैश तीन डैश दो हज़ार बाईस। छिहत्तर जो ये वैकेंसीज़ हैं इनमें कैटेगरी वाइज अगर देखें तो यूआर के लिए हैं सत्ताईस vacancies, UR hearing impaired of Himachal Pradesh की हैं दो वैकेंसीज़, जिसमें एक बैकलॉग पोस्ट है। UR ex serviceman of HP के लिए हैं तेरह वैकेंसीज़ और इसमें छः वैकेंसीज़ जो हैं बैकलॉग पोस्ट हैं। उसके बाद हैं यूआर इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी और multiple disability of Himachal Pradesh एक वैकेंसी। शेड्यूल कास्ट के लिए हैं nine schedule caste of HP ex serviceman के लिए हैं यहाँ पे दो वैकेंसीज़। एसटी के लिए हैं चार, एसटी एक्स सर्विसमैन के लिए हैं यहाँ पे दो वैकेंसीज़। ओबीसी के लिए हैं सात, ओबीसी एक्स सर्विसमैन के लिए हैं दो वैकेंसीज़ और जिसमें एक वैकेंसी बैकलॉग पोस्ट है। Economical weaker section of Himachal Pradesh के लिए हैं सात वैकेंसीज। पे स्केल इसमें रहेगा सोलह हज़ार छः सौ पचास से उनतालीस हज़ार सौ प्लस पाँच हज़ार आठ सौ इसमें ग्रेड पे होगा। और डिपार्टमेंट है जिसमें ये वैकेंसीज निकली हैं MPP and power HPSEBL। तो ये है वैकेंसीज के बारे में इंफॉर्मेशन। अब बात करते हैं अदर एलिजिबिलिटी कंडीशंस की। तो जो भी कैंडिडेट जिसके पास रेगुलर और फुल टाइम डिग्री है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की, तो वो इस एप्लीकेशन फॉर्म को भर सकते हैं। उसके लिए अगर डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपको एक्सपीरियंस है वर्किंग इन डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन इन हिली एरियाज़ का, तो आपको जो है अगर आपके पास सिंपल डिग्री है तो उन कैंडिडेट से आपको पहले रखा जाएगा। तो डिग्री वाले भी एलिजिबल हैं। अगर किसी को एक्सपीरियंस है इस काम का वर्किंग इन डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन इन हिली एरियाज़ का, तो डिग्री वालों के मुकाबले उनको जो है ज़्यादा प्रेफरेंस जो है ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। बात करें इसमें एज क्राइटेरिया की, तो 18 से 45 के बीच में आपकी एज जो है होनी चाहिए। बाकी रिलैक्सेशन जो है आपके जो रिजर्वेशन क्राइटेरिया है उसके हिसाब से आपको इसमें अलॉट की जाएगी। बात करें फ़ीस की, जनरल कैटेगरी के लिए रहेगी चार सौ रुपये जो फीस है इसकी। कैंडिडेट जो अदर स्टेट्स के हैं, जो अदर स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं इस एप्लीकेशन फॉर्म के लिए, उनके लिए भी रहेगी चार सौ रुपये फ़ीस।
S C of H P, S T of H P, O B C of H P, E W S covered under B P L, इनके लिए जो है फ़ीस रहेगी हंड्रेड रुपीज़। और इसमें ex serviceman of Himachal Pradesh, blind, visually impaired और फीमेल कैंडिडेट के लिए कोई भी फ़ीस इसमें डिडक्ट आपकी नहीं की जाएगी। बात करें इसमें एग्जामिनेशन सिटीज़ की, तो एग्जामिनेशन इसमें जो कंडक्ट होगा वो होगा शिमला, मंडी और धर्मशाला में। और इसमें ये भी बताया गया है कि अगर इसमें कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कंडक्ट होता है तो जो कंप्यूटर टेस्ट लैब होंगी उसकी अवेलेबिलिटी के बेसिस पे जो है अलॉट किए जाएंगे एग्जामिनेशन सेंटर। अब बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की, तो इसमें जो पहली प्रोसेस होगी वो होगी स्क्रीनिंग और प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन और दूसरी स्टेज होगी इसमें पर्सनैलिटी टेस्ट की। जो आपका टेस्ट होगा जो कि स्क्रीनिंग टेस्ट या फिर प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम जिसको आप बोल सकते हैं, अगर वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा या फिर ऑफलाइन होगा तो जैसे भी होगा ये दो घंटे का पेपर होगा, सौ क्वेश्चंस होंगे जिसमें से अस्सी क्वेश्चन होंगे जो आपने बीई या फिर बीटेक की है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या फिर electrical and electronics engineering degree में, तो उसके बेस पे होंगे अस्सी क्वेश्चन। दस क्वेश्चन होंगे जीके ऑफ हिमाचल प्रदेश के। तो जीके ऑफ हिमाचल प्रदेश के लिए जो प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अगर आप उसकी कलेक्शन चाहते हैं विद आंसर की, तो आप हमारी बुकलेट जो है डाउनलोड भी कर सकते हैं, ऑनलाइन अवेलेबल है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, पहले नंबर पे लिंक दिया है उस पर क्लिक करना है और एक हज़ार क्वेश्चंस की आपको ये बुकलेट मिल जाएगी। और अगले जो दस क्वेश्चन होंगे वो होंगे नेशनल एंड इंटरनेशनल अफेयर्स के। तो इस तरह से सौ क्वेश्चन का ये पेपर होगा और नेक्स्ट स्टेज में होगा आपका इंटरव्यू। तो इस तरह से ये थी पूरी इन्फॉर्मेशन इन वैकेंसीज़ के रिगार्डिंग। तो 12 अप्रैल 2022 से पहले पहले एप्लीकेशन फॉर्म भरना ना भूलिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और इसी तरह की जानकारी आगे भी पाने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। So thank you guys for watching this video. मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियोज़ में।